रिक्ष की महत्वपूर्णता रिक्ष जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और उनकी महत्वपूर्णता को हमें समझना आवश्यक है बेल रिक्ष को कल्प रिक्ष कहने का कारण ये है कि वेदों में इसे आप्रिया देवताओं का प्रतीक माना गया है बेल पत्र लोड शिव की प्रिय पूजा सामगरी होते हैं और शिव भगवान के श्रद्धालू उन्हें अपने उपासना में शामिल करते हैं बेल रिक्ष पूजा के फाइडे बेल रिक्ष पूजा के अंगिनत आध्यात्मिक और शारीरिक फाइडे होते हैं इस पूजा के द्वारा हम अपने आपको प्रकृती से जुड़ने का मार्ग प्राक्त करते हैं और अपनी आत्मा को शांती और स्थिर्टा की आवस्था में ला सकते हैं। बेल रिक्ष की पूजा से हम अपने आत्मा को पूरी तरह से शुद्धी और पवित्वता से परिपूर्ण महसूस करते हैं आजकर की समय में पेर पौधों की रक्षा और पर्यावरन की सुरक्षा महत्व पूर्ण चुनोतियों में से एक है बेल रिक्ष पूजा के माध्यम से हम इस बारे में जाग्रूकता पैदा करते हैं कि पेर पौधों का हमारे जीवन में कितना महत्व है और हमें उनकी सुरक्षा के लिए सहयोग करना आवश्यक है बेल रिक्ष पूजा हमें आध्यात्मिक ब्रिष्टिकों से अध्यतित करती है हमें याद दिलाती है कि हमारी आत्मा भगवान के साथ मिलकर एक है और प्रकृती के साथ एकता की भावना हमें सदैव अपने आप से जुरे रहने का संदेश देती है श्रावन मास में बेल रिक्ष पूजा करना एक गहरे आध्यात्मिक अनुभव को संजीवनी देने की तरह होता है ये हमें अपने पर्यावरन के महत्वा को समझने के साथ साथ आध्यात्मिक उन्नती की दिशा में बढ़ने का मार्ग प्रदान करता है इस श्रावन मास में बेल रिक्ष पूजा के माध्यम से हम अपने आधर्शों के प्रती समर्पित रहे कर एक उध्यात्मिक यात्रा पर मिकल सकते हैं श्रावन मास में बेल रिक्ष की पूजा करना एक आध्यात्मिक और पर्यावरनिक ग्रिष्टिकों से महत्वपूर्ण है ये पूजा हमें प्रकृती के साथ संधर्ष करने की उप्युक्ता और आध्यात्मिक उन्नती की दिशा में मार्गदर्शन करती है इस श्रावन मास हम इस पूजा के माध्यम से अपने आधर्शों की ओर एक कदम बढ़ा सकते हैं और प्रकृती के साथ अनुबंध बना सकते हैं ध्यां देने योग्या है कि बेल रिक्ष की पूजा को आपके आध्यात्मिक बुरू या पंधित के मार्ग दर्शन में करें हम उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपको बेल रिक्ष की पूजा के बारे में सही जानकारी प्रदान करेगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें